हेलो मेरे चीतो, नमस्कार, सत श्री अकाल। मेरा नाम है प्रेम पांडे और आप देख रहे हैं educational Hix की वो वीडियो जिसकी सबसे ज्यादा डिमांड थी। आप लोग कह रहे थे ना कि भैया कोई ऐसी वीडियो ले आइए जिसमें जितने english grammar के क्वेश्चंस आते हैं सभी के Tricks हों। तो आज की ये वीडियो यहां से आते हैं क्वेश्चन, ये कोई क्लिकबेट नहीं है मेरे दोस्त, ये दो तीन सालों के क्वेश्चंस का रिसर्च नहीं है, ये मेरे पूरे टीचिंग करियर में मैंने जितने एरर करेक्शन के क्वेश्चंस देखे ना, उन सभी के बेस पर मैंने आज के Tricks बनाए हैं। तो मैं तुम्हारा बहुत ज्यादा समय नहीं लूंगा, बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि यार लाल बटन दबा के ना सब्सक्राइब कर दो मेरे दोस्त, मुझे पैसे की नहीं इंस्पिरेशन की जरूरत है तुमसे। तो बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट किए बिना आइए चलते हैं इस वीडियो के स्टार्टिंग की तरफ। और देखो यार, जैसे मैंने शुरुआत में ही लिख दिया है the ultimate trick, यानी कि देखो एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन देखते ही सबसे पहली बात हमारे दिमाग में आती है, इस अलग कौन सा वर्ड गलत हो सकता है, हमें कैसे पता चलेगा? तो हमें ऐसे पता चलेगा मेरे दोस्त कि आपको अगर कोई भी एरर करेक्शन का सेंटेंस दिया गया है, राइट, अब इसमें आपको गलती कहां ढूंढनी पड़ेगी? गलती आपको वर्ब में ढूंढनी है, आपको देखना है कि क्या correct form of verb use हुआ है कि नहीं। अगर ये सही है तो आपको अगली गलती ढूंढनी है कि सब्जेक्ट और वर्ब दोनों अच्छे से एग्री कर रहे हैं कि नहीं। मतलब अगर सिंगुलर सब्जेक्ट है तो वर्ब भी सिंगुलर होनी चाहिए, अगर प्लूरल सब्जेक्ट है तो वर्ब भी प्लूरल होनी चाहिए। आपको यह भी चेक करना है कि कहीं आर्टिकल्स और डिटर्मिनर्स में तो गलती नहीं है। आपको मॉडल ऑक्सिलरीज यानी मे, मस्ट, will, shall, ये सब सेंटेंस में यूज हुआ है तो ये देखिए कि इनका करेक्ट यूज हुआ है कि नहीं। आपको रिलेटिव प्रोनाउन अगर सेंटेंस में यूज हुआ है, who, that, which, whose, whom, तो आपको देखना है कि कहीं इनमें तो गलती नहीं है। आपको एरर करेक्शन के क्वेश्चन में जो गलती होगी वो इन्हीं पांच टॉपिक्स में से मिल जाएगी। अब मेरे दोस्त इनके अलावा और कोई गलती किसी सेंटेंस में हो ही नहीं सकती है। तो ये तो प्रॉब्लम सॉल्व कर दी मैंने कि भैया गलती कहां से ढूंढें, समझ गए। अब Tricks क्या है मेरे दोस्त, तो ट्रिक नंबर वन की तरफ चलते हैं। Two verbs can not be used in a single sentence without a conjunction. मैंने पहली बात कही है कि अगर एक सेंटेंस है, एक सेंटेंस में दो वर्ब्स यूज नहीं हो सकते हैं। अगर कंजक्शन लगाकर उस सेंटेंस को अलग-अलग नहीं किया गया है तो उस सेंटेंस में दो वर्ब यूज नहीं हो सकते हैं। फॉर्मेट क्या होता है, मान लो सेंटेंस का कुछ हिस्सा दिया है और यहां पर वर्ब दे दिया है, कोई भी फॉर्म हो सकता है, वो आपका फर्स्ट फॉर्म हो सकता है, सेकंड फॉर्म हो सकता है, थर्ड फॉर्म भी हो सकता है, और उसके बाद अगर कोई वर्ब आती है ना तो वो केवल आईएनजी फॉर्म का वर्ब होगा। इसके बाद आप और कोई फॉर्म ऑफ वर्ब नहीं लगाओगे। अब बोलोगे कि भैया आपने तो कहा कि टू वर्ब्स एक सेंटेंस में यूज नहीं हो सकते, तो क्या ये वाला वर्ब नहीं है? नहीं मेरे दोस्त, इसको हम जिरंड कहते हैं। ये वर्ब का काम नहीं करता, दिखता वर्ब जैसा है लेकिन काम ये करता है नाउन का, है ना। जैसे एग्जाम्पल आप देख सकते हो, यहां पर मैंने एक क्वेश्चन रखा है, बोर्ड का ही क्वेश्चन है, आप देखो, complete the given narrative by filling the blanks with the correct option. आप देख सकते हो कि यहां पर ये, यहां पर एक वर्ब की सेकंड फॉर्म आ गई है और आपको भरना भी वर्ब ही है। तो अगर आप ये रूल जानते रहोगे ना, तो अब आगे आप ना तो ये वाला भरोगे, ना तो ये भरोगे, ना तो ये भरोगे। आपको पता है कि सिर्फ आईएनजी फॉर्म ही भरनी है, तो हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन क्या भरोगे आप? फीलिंग। ठीक है, तो पहला ट्रिक समझ में आया कि भैया एक सेंटेंस में अगर कोई फॉर्म ऑफ वर्ब ऑलरेडी इस्तेमाल हो चुकी है तो अगला जो वर्ब आएगा वो केवल आईएनजी फॉर्म में होगा। समझ गए होगे। चलते हैं ट्रिक नंबर टू की तरफ। All the verbs used in a sentence या paragraph must be in the same tense. ये बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक है और इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कह रहा है कि भाई जितने भी वर्ब्स किसी एक सेंटेंस या किसी एक पैराग्राफ में इस्तेमाल होते हैं वो सभी एक ही टेंस में होने चाहिए। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर सेंटेंस की स्टार्टिंग या पैराग्राफ की स्टार्टिंग प्रेजेंट टेंस से हुई है तो आने वाले जितने वर्ब्स होंगे वो केवल प्रेजेंट में ही चलेंगे। अगर पास्ट से शुरुआत हुई है सेंटेंस की तो आने वाले जितने वर्ब्स हैं वो पास्ट में चलेंगे। एक एग्जांपल इसका लेते हैं। आप देख रहे हो ये लेटेस्ट हमारे सैंपल पेपर का क्वेश्चन है। हमने यहां पर पहले ही देख लिया कि यहां पर प्रेजेंट टेंस का इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। अब अगर आपको ये पता रहता कि भैया जिस सेंटेंस में प्रेजेंट टेंस आ जाता है उसके आगे केवल प्रेजेंट ही यूज करते हैं, तो आप ये क्वेश्चन हलवा की तरह कर लेते हैं। जैसे आप देख रहे हो ये हमारा फ्यूचर में है तो ये तो यूज होगा नहीं, ये देख सकते हो ये पास्ट में है, ये भी यूज होगा नहीं, बस बचा ये दोनों प्रेजेंट में है। तो हमें इतना पता है या तो कॉल भरना या तो कॉल्स। अब आप देख लो ये अगर सिंगुलर है तब तो कॉल्स भरेंगे, अगर प्लूरल है तो कॉल भरेंगे। तो आप देख रहे हो क्लियरली दो चीजें हैं, प्लूरल है तो यहां पर हम कॉल भरेंगे, है ना। तो हमारा दूसरा ट्रिक यही कहता है कि भैया हमने यहां पर देख लिया कि प्रेजेंट टेंस है तो नीचे ना आप फ्यूचर का टेंस लगाओगे ना आप पास्ट का टेंस लगाओगे, केवल प्रेजेंट का टेंस लगेगा। Are you getting my point? Now let's move to our third trick. अब ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है और कई सालों से मैं तुमको बताता आ रहा हूं कि भाई टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है, कोई और वर्ब का फॉर्म नहीं लग सकता। जैसे यहां पर ये एक एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन है, आप देख सकते हो यहां पर टू के बाद इसने बैलेंसिंग दिया है, दिया है कि नहीं दिया है? बस यही गलत है। अब यहां पर आईएनजी नहीं होना चाहिए क्योंकि टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगती है। तो हम यहां पर एरर में लिखेंगे बैलेंसिंग और सही वर्ड क्या होना चाहिए?
बैलेंस। तो ये एक बहुत छोटा सा ट्रिक था कि भैया टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। अब क्यों आती है? क्योंकि इसको बनाना पड़ता है इन्फिनिटिव, इन्फिनिटिव, इन्फिनिटिव। टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को हम कहते हैं इन्फिनिटिव, ठीक है। ये रूल है, ये हमेशा आता ही आता है। अगर टू के बाद कोई वर्ब आया है तो वो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होनी चाहिए। समझ गए? Let's move to trick number 4, और ये है हमारा मॉडल ऑक्सिलरीज के करेक्ट यूजेस से, ठीक है। हम केवल यूजेस नहीं देखेंगे, इनके ट्रिक्स नहीं देखेंगे, बल्कि क्वेश्चंस भी करेंगे। लेकिन पहले ध्यान से देख लो कि ये जो कॉमन मॉडल ऑक्सिलरीज हमने आपके सामने लिखा है ना यार, इनके 100% चांसेस हैं कि यही मॉडल ऑक्सिलरीज आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। अब देखो मस्ट का इस्तेमाल तुम कहां करोगे? मस्ट का इस्तेमाल तुम वहां पर करोगे जहां पर कोई भी चीज करना जरूरी हो, कंपलसरी हो। अब ये चीज सेंटेंस को पढ़कर पता चलना चाहिए कि भाई क्या ये चीज करना जरूरी है। जैसे आपके एग्जाम में अगर हॉस्पिटल कोई सेंटेंस है जिसमें हॉस्पिटल आया है, ठीक है, हॉस्पिटल वर्ड का यूज हुआ है, तो उसमें हम हमेशा मस्ट लगाते हैं क्योंकि हॉस्पिटल जरूरी के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अगर किसी भी सेंटेंस में हॉस्पिटल आया है तो उसमें और कोई मॉडल ऑक्सिलरी नहीं, बल्कि हम केवल मस्ट का इस्तेमाल करेंगे। तो मस्ट कहां यूज होता है? जहां पर कोई चीज कंपलसरी हो, जहां पर कोई चीज करना बहुत जरूरी हो। आ-, आते हैं मे की तरफ। मे कहां यूज होता है? मे ऐसे संभावना के लिए यूज होता है, पॉसिबिलिटी दिखाने के लिए। अगर किसी चीज के होने की केवल 50-50% संभावना हो, जैसे हो भी सकती है वो चीज और नहीं भी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल, अ, मान लो कि आज बादल जो है वो पूरा काला हो गया है, तो यहां पर संभावना है कि बारिश हो भी सकती है और हो सकता है बादल छट जाए, साफ हो जाए आसमान, बारिश नहीं भी हो सकती है। तो जहां पर 50-50% किसी चीज की पॉसिबिलिटी हो वहां पर हम उसको मे लगाते हैं। कैन कहां यूज होता है भाई? कैन हमारा पावर दिखाने के लिए यूज होता है। I can lift 2 kgs of stone, I can run 3 kilometres in a day. तो आपका पावर दिखाने के लिए हम क्या यूज करते हैं? कैन। कैन का यूज स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी दिखाने के लिए भी यूज होता है। अगर किसी चीज के होने की बहुत ज्यादा संभावना है, 80% किसी चीज के होने की संभावना है, तो वहां पर हम क्या लगाते हैं? कैन लगाते हैं मेरे दोस्त। विल की तरफ आते हैं। अब देखो विल जो है ना वो बिलीफ्स के लिए यूज होता है कि भैया ऐसा मानना है, ऐसा होना चाहिए। तो विल किस सेंस में यूज होता है? बिलीफ के सेंस में, ऐसा मानना है, इसके सेंस में यूज होता है, ठीक है। सैल, सैल हमेशा इरादा दिखाने के लिए, इंटेंशन दिखाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है कि मैं ऐसा करूंगा, मैं वैसा करूंगा। आपने वो वाली पोएम तो सुनी होगी ना, we shall overcome someday, we shall overcome someday, we shall overcome, मतलब ये इरादा है कि हम इस मुश्किल से ऊपर उठ जाएंगे, हम ओवरकम कर लेंगे। तो इरादा यानी इंटेंशन दिखाने के लिए हम शैल का इस्तेमाल करते हैं। शुड का इस्तेमाल सजेशन यानी सलाह देने के लिए या आपसे क्या उम्मीद है, जैसे आपको अपने पेरेंट्स की इज्जत करनी चाहिए, you should respect your parents. जैसे आपको रोज ब्रश करना चाहिए, ये आपसे एक्सपेक्टेड है, तो you should brush your teeth daily. तो जो आपसे उम्मीद करें लोग उसके लिए हम शुड लगाते हैं। कोई आपको सलाह दे, सजेशन दे, उसके लिए भी हम शुड लगाते हैं। माइट, मेरे दोस्त, माइट पॉसिबिलिटी दिखाने के लिए इस्तेमाल होता है, बहुत ही वीक पॉसिबिलिटी। अगर किसी चीज के होने की संभावना केवल 15% हो, बहुत कम हो, उसके लिए हम माइट लगाते हैं। जैसे शायद हो सकता है, ये काम शायद हो सकता है, जैसे शायद आज मैं स्कूल जाऊं, I might go to school today, समझ रहे हो? तो आपने ये जितनी भी मॉडल ऑक्सिलरीज हैं, एक बार फिर से मैं तुमको टाइम दे रहा हूं, वीडियो को रोको, इनको पढ़ो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इस बात का पता आपको कैसे चलेगा पता है? आगे ये देखो क्वेश्चंस मैंने भी नोट डाउन किए हैं। अब देखो यार, अगर आपको ये पता रहता है ना तो आप आरा-, आसानी से कर लोगे। जैसे देखो यहां पर एक मॉडल ऑक्सिलरी यूज हुआ है विल, अब यहां पर भी एक मॉडल ऑक्सिलरी यूज हुआ है मस्ट। अब देखते हैं कि क्या ये सही लिखा है। चलो, कह रहा है कि identify the error and supply correction for the following note in a passengers flight instruction manual. अब देखो किसी को जब इंस्ट्रक्शन दिया जाता है तो इंस्ट्रक्शन मतलब क्या होता है? हाँ, सजेशन ही होता है ना, कि भैया ऐसा सुझाव दिया जा रहा है। और सुझाव के लिए हम क्या यूज करते हैं? शुड यूज करते हैं, ठीक है। तो अपना, अब अपन ने तो सेंटेंस पढ़ा भी नहीं, ऐसे ही निकाल लिया कि इंस्ट्रक्शन दिखाने के लिए हम सजेशन का यूज करते हैं। अब देखो सेंटेंस पढ़ते हैं, passengers will not reach the airport late in order to avoid a fine equivalent to 5% of the basic fare. यहां पर आपको सुझाव दिया जा रहा है कि कोई भी पैसेंजर अगर लेट आता है तो उसको 5% फाइन लगाया जा सकता है, है ना, लगाया जाना चाहिए। तो ये एक सजेशन है। तो यहां पर विल ना लगाकर हम क्या लगाएंगे? शुड लगाएंगे, शुड लगाएंगे, राइट। अच्छा, दूसरे वाले सेंटेंस में देखते हैं, कह रहा है कि this delightful recipe must keep your hunger pangs at bay with his balanced spices and oriental flavour. अब आप देख रहे हो यहां पर मस्ट लगा है। अब आप क्या ये मस्ट यहां पर होना चाहिए, पहले इसको पढ़ते हैं। Read the given sentence from a recipe review article, identify the error and supply the correction in the sentence. ये एक रेसिपी रिव्यू आर्टिकल है, मतलब होटल वाले अपने रेसिपी का रिव्यू कर रहे हैं कि भैया जो हमने ये डिलाइटफुल रेसिपी बनाया है ये आपके भूख को तुरंत मिटा सकता है। कैसे? इसके अंदर बैलेंस्ड स्पाइसेस है और ओरिएंटल फ्लेवर है, इसकी वजह से आपकी जो भूख है वो तुरंत मिट जाएगी। ये एक बिलीफ है।
ऐसा मानना है होटल वालों का। अब जरूरी नहीं है कि भैया इनका रेसिपी खाने के बाद सभी लोगों की भूख मिट ही जाए, अगर जरूरी होता तो मस्ट यहां पर हो जाता, लेकिन ये जरूरी नहीं है, ये बस होटल वालों का ऐसा मानना है, ऐसा बिलीफ है। तो बिलीफ के लिए हमें पता है हम क्या यूज करते हैं, हम विल का इस्तेमाल करते हैं मेरे दोस्त। तो एरर वाले सेक्शन में हम लिखेंगे मस्ट और करेक्शन वाले सेंटेंस में हम लिखेंगे, जी हां, विल लिखेंगे। तो मेरे दोस्त इतना तो समझ में आ रहा होगा कि ये जितने मॉडल ऑक्सिलरीज के मैंने इस्तेमाल बताए हैं ये बहुत जरूरी है। अगर आपके ये दिमाग में रहेगा ना तो आप ऐसे क्वेश्चंस ऐसे हलवा की तरह कर लोगे। ट्रिक नंबर फाइव हमारा रिलेटिव प्रोनाउन के करेक्ट यूज के लिए है। आपको केवल चार, हु, वुम, दैट और विच, अगर इन चार रिलेटिव प्रोनाउंस का यूज अच्छे से पता है ना तो भाई इस टॉपिक से अगर कोई एरर करेक्शन का क्वेश्चन आता है तो आराम से कर लोगे। अब देखो कैसे करना है, हु कहां इस्तेमाल होता है, हु का यूज तुम कहां कर सकते हो। भाई हु का यूज हमेशा सब्जेक्ट को रिफर करने के लिए यूज होता है। जैसे यहां पर देखो हु का यूज कैसे हुआ है, म्यूजिशियन हमारा सब्जेक्ट है और म्यूजिशियन के बारे में कौन बता रहा है, हमारा हु। तो सब्जेक्ट को रिफर कर रहा है कि नहीं, सब्जेक्ट को रिफर करने के लिए हम हु यूज करते हैं और हु हमेशा लिविंग बीइंग्स के लिए यूज होता है और खास तौर पे इंसानों के लिए, पर्सन के लिए यूज होता है, ठीक है। वुम, वुम हमेशा वू की तरह ही काम करता है, लेकिन ये सब्जेक्ट की तरह, हमारा हु जो है सब्जेक्ट के लिए काम करता है और वुम जो है वो ऑब्जेक्ट के लिए काम करता है। जैसे यहां पर ये जो हुम यूज हुआ है वो इस लड़के के लिए, बॉय के लिए यूज हुआ है और बॉय हमारा ऑब्जेक्ट है इस सेंटेंस में, आई सब्जेक्ट है। आई के लिए अगर यूज होता तो हम हु लगाते, लेकिन यहां पर बॉय के लिए यूज हुआ है इसलिए हमने हुम लगाया है। तो हुम हमेशा ऑब्जेक्ट को शो करता है और ये भी हम लिविंग बीइंग्स के लिए ही लगाते हैं, खास तौर पे पर्सन के लिए, इंसानों के लिए, ठीक है। दैट, अब देखो यार दैट ना किसी चीज को एक्सप्लेन करने के लिए यूज होता है, किसी पॉइंट को एक्सप्लेन करने के लिए, और ये नॉन लिविंग थिंग्स के साथ यूज होता है। जैसे देखो ट्वेल्थ सितंबर, अब इसके, इसके लिए, इसके बारे में एक्सप्लेन किया गया है कि ट्वेल्थ सितंबर को क्या है। Twelfth September is the date that I was born, ये वो डेट है जब मैं पैदा हुआ था। तो देखो यार दैट का इस्तेमाल हमने किस लिए किया है, एक्सप्लेन करने के लिए। क्या एक्सप्लेन करने के लिए, ये जो आगे चीज दी गई है बस इसी पॉइंट को एक्सप्लेन करने के लिए हमने दैट का इस्तेमाल किया है, और दैट हमारा नॉन लिविंग थिंग्स के साथ यूज होता है। विच की बात करते हैं, विच हमारा एनिमल्स के लिए भी यूज हो सकता है और थिंग्स के लिए भी यूज हो सकता है, याद रखना इस बात को, ठीक है। तो रिलेटिव प्रोनाउन का यूज हमने देख लिया, इस पर कोई क्वेश्चंस मैं आपके लिए नहीं दे रहा हूं, इस पर रिलेटिव प्रोनाउन पर कोई क्वेश्चन मैं आपको दे नहीं रहा हूं, बस इतना छोटा सा ट्रिक है, इसको याद करके रखना, राइट। अच्छा, अब आते हैं टेंसेस की तरफ, क्योंकि यहां से भी कई बार आप लोग कंफ्यूज हो जाते हो। यार ये याद करने की जरूरत है कि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ कौन-कौन से हेल्पिंग वर्ब लगते हैं। इज हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट को लेता है, वॉज ये भी सिंगुलर सब्जेक्ट को लेता है, हैज ये भी सिंगुलर सब्जेक्ट को लेता है और डज ये भी सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज होता है। तो गिने चुने आपके पास केवल चार हेल्पिंग वर्ब है मेरे दोस्त जो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज होता है। अब इसको याद कर लो तुरंत, इज, वॉज, हैज और डज ये सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज होता है और इनके साथ कौन-कौन से वर्ब की फॉर्म यूज होती है? इज के साथ हाँ आईएनजी फॉर्म, वॉज के साथ भी आईएनजी, हैज के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है और डज के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। अब अगर तुमने टेंसेस नहीं पढ़ा है ना तो इसको रट लो, और अगर टेंसेस पढ़ा है तो तुम्हें समझ आ रहा होगा कि मैं क्या कह रहा हूं, ठीक है। तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ कौन-कौन से वर्ब? इज, वॉज, हैज और डज, और इनके बाद कौन सा वर्ब आता है? इज के बाद हमें पता है आईएनजी फॉर्म आता है, वॉज के बाद भी पता है आईएनजी फॉर्म आता है क्योंकि ये दोनों कॉन्टिन्यूअस टेंस हैं, हैज परफेक्ट टेंस है इसलिए इसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, और डज इंडेफिनिट टेंस है इसलिए इसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब देखो प्लूरल सब्जेक्ट के साथ कौन-कौन से वर्ब यूज होते हैं। एक तो आर हो गया, वर हो गया, हैव हो गया और डू हो गया। ये ऐसे वर्ब्स हैं ये चार जो कि प्लूरल सब्जेक्ट के साथ यूज होते हैं और इनके साथ कौन से वर्ब का इस्तेमाल होता है? आर कॉन्टिन्यूअस है इसलिए आईएनजी लेंगे, वर भी कॉन्टिन्यूअस है इसलिए आईएनजी फॉर्म का इस्तेमाल होगा इसके साथ भी, हैव परफेक्ट है और परफेक्ट में वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं, डू हमारा इंडेफिनिट है और इंडेफिनिट में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं, ठीक है। अच्छा, कुछ ऐसे भी वर्ब्स हैं जो सिंगुलर और प्लूरल सब्जेक्ट दोनों के साथ यूज होते हैं, जैसे डिड। अब देखो डिड यार सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ भी यूज होता है, प्लूरल के साथ भी, हैड सिंगुलर प्लूरल दोनों के साथ होता है, शैल और विल सिंगुलर प्लूरल दोनों के साथ यूज होता है। डिड के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, हैड के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, शैल और विल चूंकि ये मॉडल ऑक्सिलरी है तो इनके बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। यार यहां से भी एक ट्रिक बनता है कि भाई साहब मॉडल ऑक्सिलरीज के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, कोई और form of verb modal auxiliaries के बाद नहीं आएगा। ये याद रखोगे, ये एक ट्रिक है, ये एक ट्रिक है कि भैया कैन आ गया, शैल आ गया, शुड आ गया, मे आ गया, माइट आ गया, ये सब मॉडल ऑक्सिलरी है, इनके बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आना चाहिए, ठीक है। और आई आपको पता है एम को लेता है और इसके साथ आईएनजी फॉर्म आता है, ठीक है। अच्छा एक चीज और बता दूं कि जिनके जिनके साथ आईएनजी लगा है, जिनके जिनके साथ भी आईएनजी लगा है, अब इनके साथ हम वर्ब की थर्ड फॉर्म भी लगा सकते हैं। आईएनजी की जगह वर्ब की थर्ड फॉर्म भी लगा सकते हैं, लेकिन एक कंडीशन है। क्या कंडीशन है कि भैया हमारा सेंटेंस कहां होना चाहिए? पैसिव वॉइस में होना चाहिए।
किस वॉइस में? अगर हमारा सेंटेंस पैसिव वॉइस में है तो जहां जहां हमने आईएनजी लगाया ना, इज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लग सकती है, वॉज के साथ भी वर्ब की थर्ड फॉर्म लग सकती है, आर के साथ भी थर्ड फॉर्म लग सकती है, वर के साथ भी और एम के साथ भी लग सकती है, लेकिन कंडीशन ये है कि वो सेंटेंस हमारा पैसिव वॉइस में होना चाहिए। नहीं तो नॉर्मली अगर हम बात करें तो नॉर्मली केवल यही फॉर्म ऑफ वर्ब्स यूज होते हैं, इज वॉज के साथ, आर वर के साथ और एम के साथ। आई होप आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो so that we can move forward. तो अब आते हैं आर्टिकल्स और डिटर्मिनर्स की यूज की तरफ, जो कि आपके लिए बहुत डिफिकल्ट हो सकता है, है ना। तो आपको यार देखो सबसे पहले यही नहीं पता होता है कि द कहां कहां इस्तेमाल होता है। तो मैं आपको बता दूं कि जितने भी सुपरलेटिव डिग्री होते हैं एडजेक्टिव के, जैसे एग्जाम्पल में हमने ले लिया बेस्ट, ठीक है, टॉलेस्ट, टॉलेस्ट, लॉन्गेस्ट, ये सब सुपरलेटिव डिग्री हैं। और सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम क्या लगाते हैं? द लगाते हैं, ठीक है। जितनी भी वाटर बॉडीज का नाम हो गया, जितने भी समुद्र का नाम हो गया, जैसे पैसिफिक ओशियन हो गया, इंडियन ओशियन हो गया, और कोई इंदिरा गांधी कैनाल हो गया, कोई भी वाटर बॉडी का नाम हो, उसके पहले हम द का यूज करते हैं। कोई भी फेमस बिल्डिंग, जैसे हमारा, आप ऐसे कह सकते हो पार्लियामेंट, तो पार्लियामेंट एक फेमस बिल्डिंग है ना, इसके पहले हम क्या लगाएंगे? द लगाएंगे। तो किसी भी फेमस बिल्डिंग के नाम के पहले, किसी भी फेमस इमारत के पहले, ठीक है, देखो वाटर बॉडीज हमने दो बार रिपीट कर दिया है तो ये वाला काट देना, ठीक है। किसी फेमस बिल्डिंग या मॉन्यूमेंट के लिए भी हम द यूज करते हैं। किसी हॉली बुक या स्क्रिप्चर के नाम के पहले भी हम द लगाते हैं, जैसे the Ramayana, the Mahabharata, the Bible, the Quran, right. अच्छा, बहुत सारे ऐसे देश होते हैं जिनके नाम में अरब लगा होता है, जैसे यूनाइटेड अरब इमारेट्स। कई ऐसे देश होते हैं जिसमें इमारेट्स लगा होता है, स्टेट्स लगा होता है, किंगडम लगा होता है, जिनके नाम में इनके पहले भी हम द लगाते हैं। जैसे किंगडम किसमें है? यूनाइटेड किंगडम ऑफ इंग्लैंड। तो केवल यूनाइटेड किंगडम नहीं होगा, the United Kingdom of England, the United States of America, the United Arab Emirate, ठीक है। तो आप ये सब देख रहे हो ना कि जिन देशों के नाम के बीच में ये आए, इसके पहले हम द लगाते हैं। तो द का यूज आप समझ गए होंगे। और द हम उसके लिए भी यूज करते हैं जिसको हम जानते हैं, नोन ऑब्जेक्ट्स। अगर किसी चीज को आप जानते हो ना तो उसके लिए आप द का यूज करते हो। फ्यू, फ्यू का मतलब होता है थोड़ा या कुछ, और ये काउंटेबल नाउन के साथ यूज होता है। लिटिल और लेस, इसका मतलब भी होता है थोड़ा और कुछ, लेकिन फर्क ये है कि ये अनकाउंटेबल नाउन के लिए यूज होता है, जैसे लिटिल वाटर, लेस वाटर, लेकिन फ्यू काउंटेबल के साथ यूज होता है, जैसे few boys, few pens, right. अच्छा, सम, सम दोनों के साथ यूज हो सकता है, काउंटेबल और अनकाउंटेबल के साथ, लेकिन ये एक कंडीशन है कि ये हमेशा पॉजिटिव सेंटेंस में ही यूज होगा। निगेटिव सेंटेंस में यूज करने के लिए हमारे पास एनी है। एनी, एनी का मतलब भी होता है कोई या कुछ। ये काउंटेबल अनकाउंटेबल दोनों के साथ यूज हो सकता है, लेकिन निगेटिव सेंटेंसेस में, ठीक है। एवरी, एवरी का मतलब होता है हर कोई, ये सिंगुलर नाउन के साथ यूज होता है, जैसे every boy, every girl. Each, each भी सिंगुलर नाउन के साथ यूज होता है, ईच मतलब होता है प्रत्येक। ऑल, ऑल का एक ट्रिक है कि भाई ऑल के बाद हमेशा द आता है और ऑल का मतलब होता है सब, और ये हमेशा प्लूरल नाउन के साथ यूज होता है। All the boys, all the girls, all the pens, all the rooms, ठीक है। मोर, मोर मतलब ज्यादा, और ये काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों के साथ यूज हो सकता है। लिटिल और लेस का मतलब तो मैंने आपको बता ही दिया पीछे, आप ये देख सकते हो यहां पर, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना। बाकी आते हैं मेनी पर और मच पर। तो मेनी हमारा आप देख रहे हो, मेनी का मतलब होता है कई, ये काउंटेबल नाउन के साथ यूज होता है, और मच मतलब होता है ज्यादा, ये अनकाउंटेबल नाउन के साथ यूज होता है। तो I hope कि आपको ये आज की छोटी सी वीडियो जिसमें हमने बहुत सारे ट्रिक्स रखे हैं वो समझ में आया होगा। और ऐसी ही अगर वीडियो चाहिए और क्वेश्चंस चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए तो यार कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, हम आपके लिए जरूर ले आएंगे। तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, अपनों का। Bye bye, love you all, जय हिंद।